आज थी अश्टमी तो अश्टमी हम लोगों की हो गई है मेरे व्रत्तो उपन हो गए है आप लोग बैदेगी का आपने किसने किसने कल नौमी करनी है तो सभी को जैम आता दी मेरी तरफ से और मैं थोड़ा सा मतलब दो दिन मैंने I think दो दिन आज कर आधा दिन निकल गया और तल मैंने पूरा दिन कोई वीडियो नहीं डाला विडियो मैंने पोस्ट किया था वो आप लोगोंने मेरी आवाद से ही समझ लिया होगा कि मतलब मेरा दिमाग कितना घूम गया था और जो बात मैंने बोली वो चीज आपको कहीं न कहीं कुछ न कुछ एफेक्ट आपको दिग गया होगा चैनल पे ठीक है मतलब मेरे चैनल पे नहीं जिनके चैनल की बात हो रही थी उनके चैनल पे ठीक है और जिनको नहीं एफेक्ट दिखता वो लोग बोलते हैं कि हम लोग रिपोर्टिंग करते हैं लेकिन कोई एफेक्ट नहीं दिखता है तो मैं उनसे काऊंगी कि कि किसी भी चैनल पे अगर प्रिपोर्टिंग कर रहे हूं तो monetize channel के उपर बहुत effect पड़ता है रिपोर्टिंग का views तो down होते ही होते हैं अगर views नहीं down हो रहे किसी वज़े से clickbait ज़ादा हो रहा है और उस वज़े से views नहीं down हो रहे तो जो वो होता है ना earning वो जरूर कम हो जाती है RPM गिर जाता है तो RPM गिर जाएगा तो अपने आपी जो earning होती है वो कम हो जाती है तो इंसान को creator को मतलब हर जाना तो भरना पड़ता है reporting आप अगर 10 लोग 15 लोग मिलके एक time पर report कर रहे हो effect तो channel पर पड़ता है बेशक पो normal viewer को दिखे या ना दिखे मैं creator हूँ मुझे मालूम है कि अगर कोई 10 लोग भी मेरे channel पर report करते हैं तो उस channel की हालत कितनी बिगड़ जाती है मैं जानती हूँ और सच में रोना आ जाता है उस channel को वापिस normal करने के लिए कई बार तो मैं कर देती हूँ वापिस normal कई बार मैं बिल्कुल छोड़ देती हूँ जब छोड़ देती हूँ तो वह धीरे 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 चीज़े नॉर्मल होती है तो बहुत जादा अब प्राब्लम है आसान नहीं है YouTube यहां की earning कमाना बहुत आसान नहीं है तो मैं यही काऊंगी कि जिनको नहीं लग रहा है कि वीवर्स को ऐसा लग रहा है कि वहीं डिपोर्टिंग से कोई फरक नहीं पड़ता है तो आप ये बात भूल जाएए कि कोई फरक नहीं पड़त हर creator को फरक पड़ता है अगर आप नहीं देख पा रहे हो तो वो ज़रूरी नहीं है कि आपके सामने चीज़े आएंगी RPM गिर जाएगा आपने पहले इस जूट की दुनिया की कहानी का पारे में सुना भी होगा इसके मुझे भी सुना होगा कि इनका RPM जो था वो बहुत कम हो गया था बीच में आप लोगों को पता है या ना बीच में एक अर्निंग की वीडियो लाई थी ये इसमें उन्होंने बताया था कि मेरा RPM जो है वो बहुत जादे गिर गया है और पहले मैं इतनी वीडियो में साड़े तीन सो का काम कर लेती थी इतने वी उस पे लेकिन आज की डेट में सो रुपे डेड़े सो रुपे बन रहे हैं तो मैं कैसे पैसे बनाऊंगी जब इनोंने बारा बारा यह करूँगी कि जो मैंने पर्फ सो रियक्षन दिया उसके बाद मुझे एक दो लोगों के मेसेज़ेस आये जो मेरे मेरे साथ कांटीनूसली जुड़े हुए हैं उन्होंने मुझे बोला कि आप रियक्षन देते हो तो इसके वीउस जादा आते हैं अगर आप रियक्षन देने बंद कर दोगे या कम कर दोगे रोज की आप दो तीन वीडियो जालते हो तो वो वीडियो उसकी जगा आप एक वीडियो अगर डालने शुरू कर दोगे तो इसके वीउस गिड़ जाएंगे उनका कहना ये था तो मैंने इसलिए कल कोई वीडियो नहीं डाला आज भी पूरा दिन निकल गया आपने देखा पूरा दिन का काम था जबकि अश्टमी से मैं नॉर्मली बारा बज़े तक अल्मोस्ट फ्री हो चुकी थी क्योंकि पूजा पार्ट तो हमारा सोबाई हो गया था उसके बाद जिसे मम्मे आई होई हैं तो वो आई होई थी उनका खाना पीना जो भी मतलब करना था साथ में बैटना था मार्केट घुम के आना था वो सब कुछ मेरा अल्मोस्ट पाट सड़े बरस तक क्लियर हो गया था लेकिन ये वीडियो आपको लेट मिलेगी मैं पूरा फ्री थी कुई काम नहीं था मुझे आफिस व गपना नहीं था रहे हैं और आज उन्होंने जो स्टोरी वीडियो डाली है उसमें उन्होंने बहुत सारी चीज़े अपने मूसे सच बोल दी है ठीक है उससे पहले मैं बात करूँगी कि इनकी मम्मी वाला जो वीडियो आया उस वीडियो के अंदर इनों ने ये दिखाने की कोशिश की कि इनकी मम्मी को दिमागी तोर पे प्रॉबलम है उनको डिस्टरब है वो उनका माइंड गड़बड है और इनको सच में मतलब बुरा फील हो रहा है या बुरा कर रही है इनके साथ इनकी माताजी तो इन सब चीज़ों को देखने के बाद मैं इनसे एक ही बात कहूंगी सारी चीज़े अपनी अपनी जगा जायज है तुमारी मा के दिमागी हौलत बिगड़ी हुई है मान लिया कि तुमारी मा पागल है मान लिया मैंने इस बात को मैंने ये भी मान लिया कि तुमारी मा तुमें एक आखनी भाती वो बिल्कुल तुमसे नफरत करती है उनके भी हजार रीजन होंगे जो वो नफरत करती है और वो reason से हमें कुछ लेना ही नहीं है मैं तो यह बोलूँगी ठीक है लेकिन इस सारी बातों को अगर हम देखें और जो वीडियो तुमने दिखाया हम उसको देखें तो मुझे सिरफ एक चीज समझ में नहीं आई कि हमारे को कीडे मकोडे दिखा कर चीजों से तो मैं यह काऊंगी कि उस फायदे के लिए तुमने इतनी गंदगी हम लोगों के साथ शेयर क्यों की कि मतलब हम लोगों को vomiting वाली feeling आ रही है हम लोग vomiting कर भी रहे हैं तुमने हमारी तब्यत के साथ खिलवाड क्यों किया मैं सरफ इतना काऊंगी और आज की जो यह बोल रही है ना इसकी बातों पर ध्यान दीजे थोड़ा सा और आप खुदी इसका फैसला कीजे जो करना है क्योंकि इतना बड़ा जूट ना मुझे नहीं लगता कोई बोलता होगा सोएवे भगवान की तो तुम इज्जद नहीं करती हो अब भगवान तुमारी तब भी शरम नहीं है एक औरत होती है ना तो उसके पास अगर मैं कहाँगी इंसान कोई भी औरत की तो छोड़ो मैं कहाँगी कोई भी नॉर्मल एक इंसान है उसके साथ इतने सारी चीज़े हाथ से हो जाते है ना लेकिन अगर उसके पास उसको कंधा देने के लिए कोई है कितने भी life में struggle हो कितने बड़ी बड़ी tragedy हो जाए आपके साथ लेकिन अगर आपके पास कोई आपको कंधा देनी के लिए तो मुझे लगता है आप दुनिया के सबसे अच्छे इंसान हो लेकिन जिस इंसान के पास उसका परिवार होते सोते उसके पास एक कंधा नहीं है तो मुझे लगता है कि तुमसे एक गंदा गिरा हुआ और घटिया इंसान कोई नहीं होगा दुनिया में और फिर भी अगर तुम अपने आपको खुश नसीब समझ रही हो तो बिलकुल समझो वो तुमारी गल्थ फैमी है मुझे नहीं लगता कि ये गल्थ फैमी मुझे पालनी चाहिए या किसी और को पालनी चाहिए बेकॉस सच्चाई दुनिया में जो समझ लेता है शायद वो इंसान अपनी लाइफ की तरक्की कर लेता है और अपने आसपास कुछ ऐसी चीज़े कर लेता है कि जिन से कल कोई चीज़ हो तो पच्चतावा ना हो सिर्फ पैसा, कमाना, घर बनाना इन सबसे दुनिया या चीज़े नहीं चलती है मुझे नहीं लगता बाकि हर एक इनसान की अपनी एक अलग सोच है अलग समझ है जो लोग मुझे ये कह रहे हैं कि आप वीडियो कम कर दो तो मैं उनसे पूछूंगी कि आप लोग मुझे अभी दो दिन मैंने ब्रेक दिया आप लोग मुझे सिर्फ इतना बताना मेरे वीडियो ना डालने से उस चैनल पे क्या आपको इफेक्ट देखने को मिला मुझे सिर्फ इतना बताना ठीक है अगर आप मेरे को वीडियो बता दोगे और मुझे सच में लगेगा कि आप सच बोल रहे हो तो मैं आपने उपर फोकस करूंगी मुझे कोई इतना लालच नहीं है इस चैनल से ठीक है इन से नहीं तो मैं किसी और से कांट्रोवर्सी में घुच जाओंगी किसी की मुझे कोई फरक नहीं बड़ेगा मेरा चैनल फे भी चल जाएगा ठीक है तो आप लोग मुझे बताना कि मेरे रियक्शन ना देने से और मेरे रियक्शन देने से दोनों तरीके से क्या इफेक्ट पड़ रहा है आप मुझे सर्फ इतना बताना और मैंने सर्फ इसलिए वीडियो नहीं डाला आपके ये बोल थे कि आप रियक्शन जादा दोगे तो इन पर व्यूज जादा आएंगे और मैंने डियक्शन नहीं दे है scripts ये तो व्यूज नहीं आएंप मुझे सर्फ इतना बताना और अगले वीडियो में आपको reason भी बताओंगी कि व्यूज क्यों आ रहे हैं कैसे आ रहे हैं और क्या हो रहा है चीक है मैं पूरा बताओंगी आप लगों को तो अगला वीडियो का वेट करना मैं मिलते हूं अगले वीडियो के साथ में तब तक की लिए बाई टिक क्यार